Hello friends, welcome back to my channel. आज है सैटरडे और ये ब्लॉग स्टार्ट हो रहा है मेरे ससुराल से। मैं यहाँ पर आई हुई हूँ क्योंकि आज जो है हाथी पूजन है, महालक्ष्मी जी की जो पूजा की जाती है तो उसी के लिए मैं और मेरी सासू माँ दोनों ही व्रत रखते हैं और हम दोनों हमेशा साथ में ही पूजा करते हैं। तो बस मैं आई थी उसी के लिए और यहाँ पर मैं बना रही हूँ चाय। हस्बैंड भी आए हैं तो वो भी पी लेंगे और बाकी सब भी पी लेंगे। और ये सब्ज़ी बनाई है मेरी सासू माँ ने, आलू, मटर और पनीर की। जब मैं आई थी तब उन्होंने जो है काफ़ी सारी चीज़ें जो है रेडी कर ली थी। तो ये सब्ज़ी बन चुकी है। यहाँ पर उनने बेसन के जो सेब बनते हैं वो भी बनाकर तैयार कर लिए क्योंकि पकवान बनाए जाते हैं आज। और ये है बेसन की मटरी और जो गुटगुटे बनते हैं वो बने हैं, ये गुड़ के होते हैं। और बस हम लोगों ने चाय एंजॉय कर ली है। अब मैं यहाँ पर बना रही हूँ ये नमकीन मटरी। तो ये मुझे काफ़ी पसंद है और बाकी सब भी खा लेंगे तो इसीलिए मैं बना रही हूँ। तो ये बनकर तैयार हो चुकी हैं और अब मैं यहाँ पर बना रही हूँ पूड़ियाँ। पूजा के लिए हमारे यहाँ इस तरह से ही बनाई जाती हैं। ये जो है फूली पूड़ी नहीं बनती हैं। तो पूजा के लिए पहले बना लूँगी, फिर हम लोग जो है पूजा कर लेंगे और आटा तो गुंदा हुआ रखा ही है। तो सब्ज़ी बनी हुई है, जब सब लोग खाना खाएँगे तो मैं उनके लिए गरम गरम सेकती जाऊँगी और हम दोनों का फास्ट है तो हम लोग भी जो है व्रत खोल लेंगे। और अभी जो है हम लोगों ने कर ली है पूजा। इस तरह से आप देख सकते हैं, हमारे यहाँ जो हाथी पूजन किया जाता है और लक्ष्मी जी की पूजा होती है। तो मैं जो है कोई भी वीडियो शूट नहीं कर पाई पूजा करते टाइम तो इसीलिए मैंने सोचा आप लोगों को दिखा देती हूँ।
Hello friends, welcome back to my channel. और कैसे हैं आप सब? आज है संडे और अभी टाइम हो रहा है पौने ग्यारह। मैं और मैं रेडी हूँ। आप देख सकते हैं मैंने ये वाली साड़ी पहनी है। मैं रेडी होकर जा रही हूँ अपने इन लॉज हाउस, अपने ससुराल। और मैं कल भी गई थी क्योंकि कल जो पूजा थी लक्ष्मी जी की हाथी वाली, तो वो करने के लिए भी मैं घर पर ही गई थी। मम्मी के साथ करती हूँ मैं, मीन्स अपनी सासू माँ के। तो भी मेरा पूरा दिन वहीं पर निकला था, मैं चली गई थी और हम लोग जो है खाना वगैरह खाकर हम नाइट में ही आए थे। लेकिन कल मैं बिल्कुल भी वीडियो शूट नहीं कर पाई, मुझे टाइम नहीं मिला क्योंकि मैं यहाँ से थोड़ा लेट गई थी। मेरे हस्बैंड जो है जल्दी आ गए थे ऑफिस से, तो उनके साथ ही मैं गई थी और फिर बस काम में बिजी हो जाते हैं, पूजा वगैरह की, फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करो। तो फिर मैंने कल बिल्कुल भी वीडियो शूट नहीं की और थोड़ा बहुत कुछ भी शूट किया है तो बस वो आपको दिखा दिया है। कल जो है पकवान वगैरह बनते हैं तो वो सब बनाए थे।
और फिर हम लोग नाइट में घर पर आ गए थे और अभी फिर मॉर्निंग में मेरे हस्बैंड ऑफ़िस जा चुके हैं। तो अभी मैं जाने वाली हूँ अपने ब्रदर इन लॉ के साथ में because husband को आने में टाइम है और जब तक वो आएँगे तो काफ़ी लेट हो जाएगा तो मैं सोच रही हूँ चली जाऊँ ताकि काम भी करवा लूँगी मम्मी के साथ और खाना वगैरह में भी हेल्प हो जाएगी। आज जो है हमारे यहाँ कुछ रिलेशन वालों को खाना खिलाएँगे, जो भी श्राद्ध के दिन चल रहे हैं तो इसमें खाना खिलाया जाता है ना तो बस उसी का जो है हमारे यहाँ आज सब लोगों को इनवाइट किया है। और बस इसीलिए मैं जा रही हूँ और आज भी पूरा दिन वहीं पर हो जाएगा और देखते हैं इवनिंग तक या नाइट तक ही आ पाएँगे और मुझे नहीं पता मैं क्या शूट करूँगी, नहीं करूँगी, कर पाऊँगी, नहीं कर पाऊँगी, इसीलिए बोल रही हूँ ताकि आप लोग फिर मुझसे बोलेंगे कि आपने जो है ससुराल की कोई वीडियो शूट नहीं की। Because जब वहाँ जाते हैं तो काफ़ी काम होते हैं और इतना टाइम नहीं होता है कि हम कैमरा लेकर घूमें या वीडियो शूट करें। ये लगता है कि उन्हीं के साथ कुछ टाइम स्पेंड करें तो हर टाइम जो है कैमरा लेकर घूमना अच्छा ही लगता है। कोशिश करूँगी कि शूट करूँ ताकि आप लोगों को भी दिखा पाऊँ। तो बस मैं रेडी हूँ और हस्बैंड जब ऑफ़िस से आ जाएँगे तब वो आ जाएँगे घर पर और फिर उनके साथ ही मैं आऊँगी इवनिंग में या नाइट में, पता नहीं कब आऊँगी। घर पर जाते हैं, जाने का टाइम पता होता है, आने का पता नहीं होता है। तो चलिए मैं अब मिलती हूँ आप लोगों से, कब मिलूँगी पता नहीं, तो चलिए मिलती हूँ फिर मैं आप लोगों से।
मैं आ चुकी हूँ अपने ससुराल और मैं यहाँ पर पकौड़ी फ्राई कर रही हूँ कढ़ी के लिए। आज जो है कढ़ी ज़रूर बनती है, राइस बनते हैं तो मम्मी ने कढ़ी बनाकर तैयार कर ली है और पकौड़ी के लिए जो है उन्होंने बेसन भी घोल के रख दिया था। तो ये है कढ़ी जो कि बनकर तैयार है। तो मम्मी पकौड़ी बनाने ही वाली थी, तभी मैं यहाँ पर आ गई। तो मैंने बोला कि लाओ मैं बना देती हूँ और फिर जो है और वो बाकी के जो काम है वो करने लगी। तो बस ये पकौड़ी मैं फ्राई करके कढ़ी में ऐड कर दूँगी। तो ये जो है अभी एक बार की है और अब जो है मैं दूसरी बार जो है ऐड कर रही हूँ और मैं हाथों से ही डाल रही हूँ। वैसे स्पून से भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने सोचा हाथों से जो है जल्दी जल्दी डल जाएगा, इजी रहेगा। तो बस मैं यहाँ पर वही कर रही हूँ।
पकौड़ी जो है अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं तो इसे मैं प्लेट में निकाल लूँगी। और थोड़ा सा बेसन और बचा है, उसमें ज़्यादा पकौड़ी नहीं बनेंगी तो बस उन्हें और निकालना है मुझे तो बस उसको ही मैं कढ़ाई में ऐड कर रही हूँ। और जब फिर पकौड़ियाँ फ्राई हो गई थी सारी तो मैंने कढ़ी में ऐड कर दी थी और फिर मैं आप लोगों को दिखा ही नहीं पाई कि कढ़ी कैसी है। और सभी लोग जो है, जो लोग आ रहे थे तो उनको खाना वगैरह खिलाया तो इसीलिए। और फिर जब मुझे याद आया तब मैंने जो है ये शूट कर लिया थोड़ा सा। अभी जो आप देख सकते हैं कढ़ी काफ़ी कम हो चुकी है। और फिर मैंने बनाई थी ये भिंडी की सब्ज़ी, जो कि मम्मी ने भिंडी वगैरह भी कट करके रख दी थी तो मैंने सब्ज़ी बना ली थी, क्योंकि एक सब्ज़ी तो चाहिए ही होती है साथ में। और बस अब मैं यहाँ पर बना रही हूँ गर्मा गर्म पूड़ियाँ, जो भी, क्योंकि कोई भी आता है तो गरम गरम ही अच्छी लगती हैं खाने में तो पहले मैंने नहीं बनाई थी। और जब कुछ लोग आ गए थे तो मैंने जो है पूड़ियाँ बनाती जा रही हूँ और मम्मी जो है खाना वगैरह रख रही हैं। तो बस यहाँ पर मैं बना रही हूँ पूड़ियाँ और मैंने आपको बताई है कि मेरी आदत है, मैं वहीं पर बेलती जाती हूँ और सेकती जाती हूँ। लोई बनाकर रख लेती हूँ, लेकिन पूड़ियाँ जो है मैं बहुत सारी बेल कर नहीं रखती हूँ, तुरंत बेलती हूँ और तुरंत ही जो है सेकती जाती हूँ। और मैंने अपने लिए तो जो है चपाती बनाई थी और मेरी फैमिली में भी सभी ने चपाती ही खाई थी, क्योंकि कल हमने ऑलरेडी पूड़ियाँ खाई थी तो किसी का भी मन नहीं था और मेरे हस्बैंड तो वैसे ही कम पसंद करते हैं पूड़ियाँ वगैरह खाना। तो जो रिलेशन वाले आ रहे थे उनके लिए तो मैंने पूड़ियाँ सेकी थी और जिसको भी चपाती खानी थी उसके लिए चपाती सेक दी थी। तो बस सभी लोग जो है खाना खा रहे हैं और उसके बाद मम्मी ने खाना खा लिया था, पापा जी ने खाना खा लिया था, भैया वगैरह सबने खाना खा लिया था। सब लोगों को खिलाने के बाद भाभी वगैरह के साथ जो है मम्मी ने खाना खा लिया था। वैसे मैं और मम्मी साथ में ही खाना खाते हैं हमेशा, जब भी मैं यहाँ पर आती हूँ तो मम्मी बोल भी रही थी कि साथ में ही खाना खा लो, लेकिन मैं इसलिए नहीं खा रही थी, मैं सोच रही थी कि ये जब ऑफिस से आ जाएंगे तो मैं इनके साथ ही खाऊंगी। लेकिन फिर मम्मी ने बोला कि उसको आने में तो टाइम लगेगा, तुम कब तक भूखी रहोगी, इसीलिए मैंने अपनी प्लेट लगा ली है। मैंने बोला चलो मैं खा ही लेती हूँ।
और ये है प्लेट तैयार, राइस है, कड़ी है, पापड़ है और चपाती है, भिंडी की सब्ज़ी है। खाना खाने के बाद अभी काफ़ी टाइम हो चुका था तो फिर मैंने सभी के लिए चाय बनाई थी। भाभी वगैरह थी वो और मेरी फैमिली में जिसको पीनी थी उनके लिए, बाकी सभी तो जो है खाना खा के चले गए थे। तो यहाँ पर मैं चाय एंजॉय कर रही हूँ और उन्हीं लोगों से बातें कर रही हूँ। वैसे मम्मी और भाभी वगैरह ही बात कर रही थी तो मैं तो सुन रही थी क्योंकि अभी मैं उनको इतना नहीं जानती हूँ अच्छे से तो जो बात समझ में आती है बस उतनी ही बात करती हूँ, बाकी तो मैं देखती रहती हूँ, सुनती रहती हूँ कि वो लोग क्या बातें कर रहे हैं। और बस यहाँ पर मैं चाय एंजॉय कर रही हूँ, आप लोग देख ही रहे हैं। और मैं देखिए किस तरह से ध्यान से उनकी बातें सुन रही हूँ कि वो लोग क्या बोल रहे हैं और बस उनकी कुछ बात जो मुझसे पूछती हैं उनका मैं जवाब दे देती हूँ। तो इसी तरह से जो है अभी फ्री बैठे हुए हैं, टाइम स्पेंड कर रहे हैं और हस्बैंड अभी नहीं आए थे तो मैं उनका वेट कर रही थी कि वो आ जाएँ और फिर जो है उनको भी मैं खाना वगैरह दे दूँगी खाने के लिए।
Friends, welcome back to my channel. और कैसे हैं आप सब? होप आप लोग अच्छे ही होंगे। आज है मंडे, नेक्स्ट डे। आप लोग सोच रहे होंगे कल मैंने ब्लॉग स्टार्ट किया तो उसके बाद एंड ही नहीं किया, क्योंकि मैंने बताया था कि टाइम नहीं मिल पा रहा है। तो सोचिए परसों, कल और आज तीन दिन में ये ब्लॉग जो है कंप्लीट होने वाला है और कैसा बनने वाला है मुझे नहीं पता। तो बस ऐसे ही टूटा फूटा ब्लॉग है ये, आप लोग देख लीजिएगा, हो जाता है कभी कभी। तो बस कल हम लोग जो है नाइट में आए थे घर पर और हमारे यहाँ काफ़ी बारिश हो रही थी। हम लोग निकलने वाले तो इवनिंग में थे, लेकिन बारिश बंद ही नहीं हो रही थी।
हो रही थी लगातार। फिर भी जब हम घर पर आए थे तब भी बारिश, हल्की सी बारिश हो रही थी, फिर हमने बोला कि चलो वरना बारिश तो बंद होगी नहीं, और वो रियल में बंद ही नहीं हुई, पूरी नाइट बारिश हुई है, अभी मॉर्निंग में भी बारिश हुई है, और अभी भी बिल्कुल बारिश का मौसम है, कब बारिश आएगी पता नहीं, बस हो जा रही है, बंद हो जा रही है अभी ऐसा है, लेकिन मौसम बहुत ज़्यादा अच्छा है। और आज मंडे है तो देखते हैं बारिश की वजह से हम लोग कहीं जा भी पाते हैं या नहीं जा पाते हैं। तो बस यही है। और अभी मैं जा रही हूँ किचन में, मुझे बनाने हैं साबूदाने। मैं, मैंने जो है उनको भिगो कर रख दिए थे, तो बस अब वो बनाऊँगी। अभी जो है मैं बैठी हुई थी, वेट कर रही थी, वो इसलिए क्योंकि हमारे जो है आरओ के आज फ़िल्टर चेंज हुए हैं, तो वो आ गए थे, तो एक से डेढ़ घंटा लग गया। तो मैं वेट कर रही थी जब वो जाएंगे उसकी, उसके बाद ही मैं बनाऊंगी किचन में, because वहीं पर तो वो चेंज कर रहे थे। अभी वो जा चुके हैं और जो थोड़ा बहुत सामान डला हुआ है वही मेरे हस्बैंड रख रहे हैं, और मैं जाकर बनाऊंगी साबूदाने, आपको दिखा दूंगी। और हस्बैंड ने अभी कुछ भी नहीं खाया है, तो बस मैं साबूदाने बनाऊंगी। वो बोल रहे हैं कि वही खा लेंगे, उसके बाद देखती हूँ उनके लिए क्या बनाती हूँ। साथ में चाय बनाऊंगी, चाय भी नहीं पी है आज। वैसे भी मेरी आदत है साबूदाने बनाती हूँ तो साथ में ही बनाती हूँ मैं। और कल का ब्लॉग मैं क्यों कंटिन्यू नहीं कर पाई, वही एक तो काम करना होता है और ऐसा नहीं है कि सारा काम मुझे ही करना होता है। जब, जब मैं वहाँ पर गई थी तब मेरी सासू माँ ने जो है सारा खाना रेडी कर लिया था। सारा मीन्स उन्होंने कढ़ी बना ली थी, राइस बना लिए थे और आटा भी गूंद के रख दिया था, और भिंडी की सब्ज़ी बनी थी तो वो भी कट करके रख दी थी। तो सिर्फ मैंने वहाँ पर जाकर चपाती बनाई थी, थोड़ी सी पूड़ियाँ बनाई थी, जिसको पूड़ी खानी थी उसके लिए पूड़ी बनाई थी, उसको रोटी खानी थी उसके लिए रोटी बनाई थी, क्योंकि परसों भी हम लोगों ने जो है पूड़ी वगैरह खाई थी, तो ज़्यादातर सब लोगों ने कल रोटियां ही खाई थी। जो लोग आए थे उनके लिए हमने पूड़ी बना दी थी और मैंने भिंडी की सब्ज़ी बनाई थी, और उसके बाद बस चाय वगैरह यही चलता रहा। लोग आते हैं, बैठते हैं, बात वगैरह करते हैं, तो इसीलिए टाइम नहीं मिला वीडियो शूट करने का, क्योंकि कभी-कभी तो हम मिलते हैं किसी से और उस टाइम भी वीडियो शूट करो तो मुझे अच्छा नहीं लगता है, तो पूरा दिन पता ही नहीं चला कैसे निकल गया। और परसों भी ऐसे पूरा दिन कैसे निकल गया पता ही नहीं चला। परसों भी जब मैं गई थी तब भी उन्होंने जो है काफ़ी चीज़ें बना ली थी पकवान में, उन्होंने जो है मटरी वगैरह और जो गुटगुटे बनते हैं मीठे जो हाथी की पूजा में चढ़ाए जाते हैं, तो वो सब उन्होंने रेडी कर लिया था। बस मैंने नमकीन मटरी बनाई थी और सब्जी वो सब बना चुकी थी। उस परसों भी मैंने सिर्फ पूड़ी ही बनाई थी। वैसे मुझे जल्दी जाना था, लेकिन मैंने बताया था कि हस्बैंड ऑफिस से जब आए थे उसके बाद ही मैं गई थी, लेकिन कल तो मैं जल्दी चली गई थी। बस इसीलिए जो है मैं ब्लॉग कंटिन्यू नहीं कर पाई और टाइम भी नहीं मिला। और फिर बस इवनिंग के बाद मेरा कोई मन नहीं हुआ वीडियो शूट करने का। हम लोग घर पर आ गए थे, बारिश इतनी हो रही थी और खाना जो है मैं वहीं से पैक करके लेकर आई थी तो हमने नाइट में खाया था। वैसे भी लेट खाया था, इसलिए नहीं खा कर आए थे ताकि नाइट में हमने ग्यारह बजे खाना खाया था। कल मैंने सोचा चलो अपने इस ब्लॉग को कंटिन्यू तो कर लेती हूँ, पता नहीं कैसा बनेगा, क्या बनेगा, मुझे नहीं पता। और आप लोगों को कैसा लगा, पसंद आएगा, नहीं आएगा। तो तीन दिन में मेरा ये ब्लॉग जो है कंप्लीट होने वाला है और अभी जो है दो तीन दिन वीडियो नहीं आ रही है, कंटिन्यू नहीं आ रही है, सो उसके लिए सॉरी, टाइम जो है मैनेज नहीं कर पा रही हूँ मैं, इसीलिए। तो चलिए अभी ज़्यादा बातें नहीं करते हैं और किचन में चलते हैं।
ये है हमारे यहाँ का आज का मौसम। मैंने सोचा पहले बाहर आकर आप लोगों को दिखा देती हूँ थोड़ा बहुत, उसके बाद ही मैं किचन में जाऊँगी। तो आप देख सकते हैं अभी भी हल्की हल्की बारिश हो रही है और बादल भी अभी हैं कि बारिश होगी ही। कल इवनिंग से हमारे यहाँ लगातार बारिश हो रही है, कम ज़्यादा हो रही है लेकिन बंद नहीं हो रही है बारिश बिल्कुल भी। लेकिन मौसम जो है काफ़ी अच्छा हो गया है इस वजह से और ठंडक है, बहुत ही सुहाना है, आप देख ही सकते हैं। और दिन का टाइम है लेकिन बिल्कुल भी नहीं लग रहा है कि अभी दिन का टाइम है, कैसा मौसम है। और बस यही है कि थोड़ा सा बाहर कहीं जाने में प्रॉब्लम होती है, वैसे तो अच्छा लगता है। और कपड़े वगैरह भी नहीं सूख पा रहे हैं क्योंकि धूप नहीं लगती है तो कपड़े भी जो है अच्छे से नहीं सूख पाते हैं जब भी बारिश होती है तो।
मैं आ गई हूँ अभी किचन में और यहाँ पर ये है हमारा आरओ, जिसके कि हमने आज फ़िल्टर चेंज कराए हैं। और ये बोतल पहले नहीं लगी हुई थी, आपने देखा भी होगा, तो ये आज ही हमने लगवाई है। इसको प्राइमरी फ़िल्टर बोलते हैं और प्री फ़िल्टर बोलते हैं, तो ये लगवाई है। ये साथ में नहीं आती है, हमने तो अलग से ही लगवाई है। और अभी जो है इसको ऑन कर दिया था because जब भी फ़िल्टर वगैरह चेंज होते हैं तो या कुछ भी सर्विस वगैरह भी होती है आरओ की, तो यही बोलते हैं कि एक बार जो है ये पूरा जो है भर जाता है तो उसका पूरा पानी जो है हमें निकाल देना चाहिए, मीन्स हटा देना चाहिए। उसके बाद सेकंड बार इसको भर के ही वो हम यूज में लेते हैं। तो बस इसको मैंने ऑन कर दिया था, अभी ये भर चुका है। बस अब इसका जो पानी है वो मैं सारा जो है बकेट में निकाल दूँगी, उसके बाद दोबारा इसको जो है ऑन कर दूँगी स्विच को, ताकि ये भर जाएगा और फिर हम लोग यूज कर पाएंगे। तो ये रखे हुए हैं पुराने फ़िल्टर जो कि चेंज किए हैं, और ये है नए फ़िल्टर की किट। तो ये वाले फ़िल्टर डले हैं, अब ज़्यादा कोई नॉलेज नहीं है मुझे इसकी, ये रखे हुए थे तो मैंने सोचा आप लोगों को दिखा देती हूँ। तो बस यही है। और बस अब जो है मुझे इनका इसका पानी निकालना है, उसके बाद फिर से मैं आरओ को ऑन करूँगी। बस इनको जो है हटा दूँगी, वो रखे हुए थे तो मैंने सोचा आप लोगों को दिखा देती हूँ। तो बस अभी इनको जो है हटाना है, यहाँ से क्लीनिंग करनी है। और मैंने साबूदाने भिगोने के लिए रख दिए थे, तो ये हैं साबूदाने जो कि अच्छे से फूल चुके हैं, अच्छे से फूल चुके हैं। तो बनाने तो मुझे पहले ही थे, लेकिन आरओ वाले भैया आ गए थे तो इसलिए मैं रुक गई थी कि ये चेंज हो जाए। तो एक से डेढ़ घंटा तो लग गया है, अब वो गए हैं, डेढ़ घंटा तो आराम से लग गया होगा। तो बस अब वो गए हैं, अब मैं इनको बना लेती हूँ।
मैंने रख दी है गैस पर एक कढ़ाई और गैस को ऑन कर दिया है। अब यहाँ पर मैं लूँगी मूंगफली के दाने और इनको कढ़ाई में ऐड करके रोस्ट कर लूँगी। काफ़ी बार शेयर कर चुकी हूँ आपके साथ कि किस तरह से मैं साबूदाने बनाती हूँ। और यहाँ पर मैंने हरी मिर्च निकाल ली है तो इनको भी मैं कट कर लूँगी। और इनको भी बीच बीच में चलाती रहूँगी ताकि वो जो है जले ना। और वैसे जो गैस का फ्लेम है मैंने हाई नहीं किया है, मीडियम और स्लो के बीच में ही है। और उसके बाद जो है मैं आलूओं को भी कट कर लूँगी। अगर बॉयल आलू हो तो वो ऐड कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास अभी बॉयल आलू नहीं है, इसलिए मैं कच्चे आलू ही डालूँगी। तो बस मैंने यहाँ पर आलू ले लिए हैं दो से तीन और इनको जो है मैं छील रही हूँ। उसके बाद पतले पतले स्लाइस में कट कर लूँगी और मूंगफली भी बस रोस्ट होने वाली हैं तो मैं गैस को ऑफ़ कर दूँगी और इनको ठंडा होने दूँगी। यहाँ पर जो है आलूओं को मैंने वॉश कर लिया है छीलने के बाद और ये मैंने ले लिया है मिक्सर जार, तो इसमें मूंगफली ऐड कर दी है और ये कुछ टाइम ठंडी हो जाएँगी तभी मैं इनको ग्राइंड करूँगी। दरदरा ग्राइंड करना है तो आलूओं को कट कर लूँगी पहले मैं। और मैंने एक बार वॉश कर लिया था, अभी कट करने के बाद मैं फिर से इन्हें दोबारा से वॉश कर लूँगी। तो यहाँ पर मैं साथ ही साथ बना रही हूँ चाय, उसी के लिए मैंने पानी रख दिया है और बस गैस को ऑन करके चीनी, चाय पत्ती और अदरक को ऐड कर दूँगी। और मूंगफली के दाने भी जो है ठंडे हो चुके थे तो मैंने उनको भी दरदरा ग्राइंड कर लिया है। अब मैं जो है यहाँ पर बनाऊँगी साबूदाने। तो बस कढ़ाई में ऑयल ऐड कर दूँगी, ये रिफाइंड ऑयल है। ऑयल को अच्छे से गर्म होने दूँगी। मैंने गैस बाद में ऑन की है। तो यहाँ पर जो है ऑयल गर्म हो चुका है। अब इसमें मैं डाल दूँगी जीरा आधा चम्मच और बस इसमें हरी मिर्च ऐड कर दूँगी और साथ ही मैं डाल दूँगी ये आलू जो कि मैंने कट करके रखे हैं। और इनमें जो है करी पत्ते ऐड कर दो तो काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। तो मुझे याद आया कि हमारे यहाँ जो है पौधा लगा हुआ है, तो बस वो मैं करी पत्ते तोड़ लाई हूँ और उनको वॉश कर लिया है, ऐड कर दिया है। अच्छे से मिक्स कर दूँगी, साथ में थोड़ा सा नमक डाल दूँगी आलू के हिसाब से ताकि वो फीके फीके ना लगे। और यहाँ पर मेरे हस्बैंड भी कुछ कर रहे हैं आरओ में ही, तो उनसे मैं बात करती जा रही हूँ। और चाय भी बॉयल हो चुकी है तो उसमें मैंने दूध भी ऐड कर दिया है।
तो बस यहाँ पर जो है मैं आलूओं को चेक कर रही हूँ कि ये अच्छे से पक चुके हैं या हैं या नहीं। तो ये पक चुके हैं। अब इनमें मैं ऐड कर दूँगी साबूदाने और थोड़ा सा मिक्स करूँगी। अब ये जो मूंगफली मैंने ग्राइंड की थी तो इनको भी ऐड कर दूँगी और उसके बाद इसमें डाल दूँगी नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। और व्रत के लिए बना रही हूँ इसलिए व्रत वाला नमक डाला है मैंने। अगर आप ऐसे ही नॉर्मल के लिए बना रहे हैं तो आप सादा नमक डाल सकते हैं। बस नमक डाल के मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। हमें जो है बस दो से तीन मिनट के लिए ही इन्हें चलाना है और मैं किसी काम से जो है अंदर गई थी अभी। तो यहाँ पर ये बन रही है चाय और साथ में साबूदाने भी बनकर रेडी हो चुके हैं, इसीलिए मैं गैस को ऑफ़ कर दिया है। तो ये है साबूदाना खिचड़ी बनकर तैयार। और मैंने जो है मीडियम साइज़ के साबूदाना लिए थे और कभी-कभी मैं मोती दाना साबूदाने की भी खिचड़ी बना लेती हूँ। तो बस इनको जो है मैं प्लेट में निकाल रही हूँ हम दोनों के लिए। और चाय भी रेडी है तो बस चाय को भी छान लूँगी।
साबूदाने चाय बनकर तैयार हो चुकी है, तो बस उन्हें मैं ले आई हूँ और बस हम लोग खाएंगे। तो फ्रेंड्स, अपने इस ब्लॉग को मैं यहीं पर एंड करना चाहूँगी। I hope आपको मेरा आज का ये ब्लॉग पसंद आया होगा। मुझे रियल में नहीं पता आपको कैसा लगेगा, because ये जो ब्लॉग है आज का टूटा फूटा ब्लॉग है, तीन दिन का ब्लॉग है। तो कमेंट करके बताना ज़रूर कि कैसा लगा, और पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक भी कर दीजिएगा। साथ में जो लोग भी मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे से ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.